आज हम आपको बताएंगे जो शावर मिक्चर है वाल में किस तरह फिटिंग करते हैं और फिक्स पाइप किस तरह लगाते हैं उसका फाइदा क्या होता है आईए दिखाते हैं कि यह है क्लोडी मेक्चर यह को लो बाई यह है इसको वाल में हम फिट करते हैं और इसको और समान दोड़ा देखाओ इसको पूरा फिटिंग पूरी जो कि यह इसमें डालो इदर लेकिया हो किस तरह फिट करते हैं हो इस पात्रूम में हम यह भी फिटिंग कर रहे हैं यह जो है यह हमने इसकी जो मिक्चर मिशीन है यह हमने इदर फिट कर दी और यहां पर इसको एपेक्स का कनेक्शन दे दिए और यहां पर एक PPR का कनेक्शन है वहां पर रख दिया इसमें शावर लगेगा उपर और अबसे यह जो रिड़् और ब्लू कलर है यहां पर इसको गरम और तंडे पानी आएगा और यहां पर नीचे इसका पॉइंट एक नीचे यहां पर रख दिया और यह इसका उपर जब यह प्लस्तर अभी होगा यह प्लस्तर के अंदर बंद हो जाएगा और बंद होने के बाद इसको जब टाइल लग जाएगा टाइल लगने के बाद इस पर ये फिनिशिंग होगा वो भी आपको दिखाते हैं ये जो है ये इस पर ये कवर इस तरह यहां पर चड़ा लेंगे और उसके बाद इस पर फिनिशिंग के लिए ये कवर आ जाएगा ये इसको यहां पर फिट होगा और इसके उपर जो है ये ज तायल के साथ बराबर फिक्स हो जाएगा और इसके उपर जो है फिनिशिंग के लिए यह कवर इस तरह फिनिशिंग में आएगा इसके बिलकुल बराबर और उसके उपर यह कप लगेगा यह कप और इसका हैंडल देखो यह इसका हैंडल लगेगा और यह इसलिए आपको बता रहें कि ताकि यह जो सिस्टम है यह पूरा वाल के अंदर है खाली पर जो है इसकी यह नजर आएगी जो आणास के जो सिस्टम है यह नजर आएगा और बाकी सारा अंदर ग्राउंड होगा और उपर इसका यहां पर शावर लगे जो यह जो पाइप है यह वाइच बिसन के लिए ने रखा है और यह इसमें इस यह रेड़ और ब्लू है इसके अंदर एक वाइट कलर का फिक्स पाइप हमने रखा है इसका यह फाइदा होता है कि यह जो पॉइंट है अगर कहीं पर इस लीके जा जाए या कुई भी पाइप खर सबसा और इुम पूर निकाल सकते हैंगोगोगोगी तो निकाल सकते हैंगोगोग में हैं वो बात्रूम की फेटिंग के लिए टेक्स पाइब काफी बहतरीन आडिया है